दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक और नए फ्रेश वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं जो की ओवर हीटिंग की वेश से यहां पर हमारे आइफोन में शो हो रही है तो यहां पर जब भी आप लोग अपने आप लोग इसे फिक्स कर सकते हैं दोस्तों चैनल पर लोग पहली वार आई हैं लोटिफिक्षिक्टम बेल को जरू करेना शलते हैं वीडियो की तरफ बिना किसी देरी के साथ दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि आपको यह मैसेज या फिर पॉप अप क्यूं सो करा जा तो इन सब कारणों के बेश से भी आपको यह charging was hold और due to iPhone temperature का यह message आपको शो करा जाता है तो बात करें आप लोग इसे fix कर सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग easy तरीके से fix कर सकते हैं आपको जाना है अपने settings में settings मुझाने के बाद यहाँ पर आपको आजाना है battery health and charging में उसके बाद यहाँ पर आपको optimize battery charging का option देखने की मिलता है अगर आप लोग इस message को हटाना चाते हैं तो यहाँ से आप लोग इसे toggle को off कर दीजिए जो कि यहाँ पर आपका message हट जाएगा यहाँ पर आप लोग अपने आईफोन को प्लाग इन भी होगा चार्जिंग पर होगा तो भी वह यहाँ से auto disconnect हो जाएगा और आपके आईफोन की battery health पर कोई effect नहीं पड़ेगा तो अमेशा इस optimized battery charging के इस toggle को on करके रखेंगे यहाँ पर आपकी maximum capacity आपकी battery काफी अच्छी बनी रहेगी तो काफी अच्छा feature है आप लोग इसे on करके रख सकते हैं इसकी वजह से आपको पड़ा चलता है कि आपका आईफोन में ओवर हीटिंग हो रही है नहीं दोस्तों यह था एक solution इस प्रॉलम को solve करने का दोस्तों आ मिलकर तुम्हें अगली वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग जय हिंद बंदे मातरम अपना खयाल रखिए